अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल Khudsar की नेक्स्ट एपिसोड में अब आ चुका है ट्विस्ट, क्योंकि ये शाज़मा दोस्तों के लिए जाल बिछाते बिछाते आज अपने लिए जाल बिछा रही है और इस जाल में भी ये खुद ही को फंसाएगी, खुद ही को बंद करेगी और फिर ऐसी फंसेगी कि याद रखेगी। शाज़मा जिसके लिए बहुत अच्छे रिश्ते भी आए हैं, मगर इसके सर पर तो भूत सवार है बाहर जाने का, कि बस कोई भी रिश्ता हो बाहर का ही हो। अब जब कुछ रिश्ते वालों ने इससे खुद अप्रोच किया, ये तो पागल हो जाती है खुशी से, इतना तक कि वो लोग इसका रिश्ता देखने के लिए भी आ गए। ऐसे में रिदा जिसे इस बात का अच्छे से एहसास है, क्योंकि उस पर गुजर जो चुकी है, अपने कमरे में बैठी थी दाइम के साथ, तो उसे कहती है, ये माशरा बहुत जालिम है दाइम, ये औरत को पहली मर्तबा घर टूटने पर माफ़ नहीं करता और दूसरी बार तो बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं रहती, इसलिए सोच समझ के जो कुछ फैसला करना हो करें। तो बस फिर ये शाज़मा जो कि दरवाजे की ओर में खड़ी सब कुछ सुन रही थी, उसी वक्त दरवाज़ा खोला और बातें सुनाने के लिए आ गई। क्यों बीबी, पहली शादी तुम कर सकती हो, मैं नहीं कर सकती क्या? तो दाइम तो उसी वक्त मुंह पे कह देता है, रिदा अब तुम्हें समझ में आया कि ये कितनी खुदसर और जिद्दी लड़की है, क्योंकि दाइम को तो उसी वक्त गुस्सा आया था कि मेरे सामने ही मेरी बीवी को बातें सुना रही है, जबकि रिदा तो उसके भले की बात कर रही थी। अब जलती कुड़ती अपने कमरे में चली गई, मगर वहां पर ज़ीशान जो कि अब आहिस्ता आहिस्ता करके खुश रहने लगा है, सोने की बात उसकी अकल को जा लगी है कि दोस्तों के सामने अगर हम अपने रिश्ते को ऑन करेंगे, अपनाएंगे, तो हमारी भी इज्जत बनी रहेगी। यूं वो सबके साथ आकर बैठता है, घुलता मिलता है, बातें करता है और खुश भी होता है। ऐसे में सोनिया ज़ीशान को देखकर भी बहुत खुश होती है और ज़ीशान उसे देखकर। ऐसे इन दोनों की रवां दवां जिंदगी चलने लगेगी, ये अपनी हंसी खुशी जिंदगी का एक आगाज करेंगे। उधर शाज़मा जो कि इस लड़के को तो दिखा चुकी थी अपनी माँ को, अब जब वो यहाँ पर आए शाज़मा को देखने के लिए तो माँ भाई किसी को भी ये रिश्ता पसंद नहीं आया। माँ तो कह देती है शाज़मा को, ऐसा क्या है इस रिश्ते में, उम्र भी इसकी बड़ी है और एक शादी भी इसकी ख़त्म हो चुकी है, मगर अब इस शाज़मा को इस उम्र बड़ी से भी कोई एतराज़ नहीं, वो तो ज़बरदस्ती का उसे खूबसूरत भी कह देती है, क्योंकि असल में शाज़मा को बाहर जाने की लालच जो है, वालिद तो साफ इनकार कर देते हैं, मेरा दिल इस रिश्ते के लिए बिल्कुल भी नहीं मानता, पता नहीं कैसे लोग हैं कैसे नहीं, बाहर रहते हैं और वैसे भी मुझे ठीक भी नहीं लगे। तो दाइम भी फैसला सुनाता है कि हमें लगता है मना कर देना चाहिए इस रिश्ते से, मगर शाज़मा वो तो मना करने देती नहीं, मुझे तो ये रिश्ता पसंद है और मैं यही शादी करूंगी, आप प्लीज़ हाँ कह दें। प्लीज़ तो इसका ऐसे कहना ही है, असल में तो वो हुक्मन कह देती हैं। अब हर कोई इस रिश्ते से इनकार कर रहा है, मगर अब जब शाज़मा ही राज़ी है तो कोई भला क्या कर सकता है, क्योंकि घर में तो इस शाज़मा ने वावेले ही मचा दिया ताकि मैं सब लोगों को मना सकूं इस रिश्ते के लिए। अलमारी की चीज़ें फेंकती उठा उठा कर, माँ देखती है तो और मजबूर हो जाती है। और वहाँ पर इस शाज़मा का रिश्ता जब पक्का हो जाएगा तो वो ज़रूर ज़ीशान को जलाने के लिए उसे मैसेज करेगी, क्योंकि सबसे पहले तो वो ये सब कुछ कर रही है ज़ीशान को जलाने के लिए।
कि देखो मेरी लाइफ तो तुमसे भी अच्छी सेटल्ड हो चुकी है। अब जब वो तस्वीर भेजेगी या फिर मैसेज करेगी तो वो मैसेज सोनिया सुन लेगी, देख लेगी। अभी भी कांटेक्ट करती है जीशान से, मगर ये अंदाज़ा नहीं कि जीशान को जलाने के लिए जो कुछ ये शाजमा कर रही है और अब तक जो कुछ करती आई है, असल में अब की बार उसके अंजाम का वक्त तो अब आन पड़ा है। ना सिर्फ इसका होने वाला ये शोहर उस पर तशद्दुद करेगा, बल्कि हो सकता है उसे घर में भी बंद करके रखे और बाहर का तो हो सकता है सिर्फ झांसा ही हो। ऐसे में व्यूअर्स, आपको क्या लगता है कि शाजमा का अंजाम क्या होने वाला है? मज़ीद ड्रामाज रिव्यूज़ के लिए आप देखते रहिए Urdu tv.